मैं आतिवाई वालमी बटियागर जिला दमो मंध्य प्रदेश इद्रा कालोनी वाड नमबर 9 10 11 तो जहां विजली की समस्या बहुत जादा है को दो से अब के लाइट है ना हमाई हमाँ घर ना हम घर गहीड reาย बालपह मारे हमारे करण सब्सक्राइब कब काटा था? बारस में बस फिर जो करेंगर? का सपने लगलो ko बंढ़की होszका लिएना आप लगता है कि आप के लाइट होनी चाहिए हम को ज़ी हरा हम आरी स्टी ख॥触ी तो आपकी यहां लाइट कब से नहीं? जब से हम तो आए हैं 20-25 साल होगा आप लोगो ने कभी कोशिश नहीं की? की है, कोई सुनता ही नहीं है. वो लाइट भी नहीं है, लाइट की परेशा नहीं है, इस साल फैल भी हुआ है थी लाइट की पिर दिन बार काम करना पड़ता है, इसलिए. और रात में नहीं पढ़ पाते थे? नहीं. क्यों नहीं पढ़ पाते थे? क्योंकि लाइट नहीं है, दिन बार काम करना पड़ता है, और रात में आए शो लाइट नहीं है, शो कैस से पढ़ दीते है? आज एक साल के बाद यहां बदलाओ आया है, जो वल्टेज को लेके था. पहले जासा मैं से आती के लाइट कम हागती, दिम हागती, अब पूरी तो हरसे लाइट अची आउन लगी, खमा भी गड़ गड़ गए, और अची भर पूर लाइट मिलन लगी. यह बाद लाओ कैसे आया दादा? आपने बी-दद बनाई थी, तो उसे आपने बिद द बंणल में में बताया, तो उसे कमी रही थी, तो अपने आब अविदन लगाया इस समसरी जानकरी मुझे आपके फोन के थूर हुई और आपने जो वीडियो दिखाया मुझे इसकी जानकरी मैंने अपने पूर अधिकारी थे आपे साहसा उन से ली और उन्हें बताया मुझे इस्टेमेट बनाके उन्हें संक्शन करवा दिया है और काम भी लवर शालू हो इसके बाद ही अपके समसरी जानकरी मेरी थी आप क्या सो विदा मिली है अपको बदला हो है टीवी देखते हम लोग पंके भी चलते अच्छे आराम से सोते भी हैं और कीरा पटी रहा आपकोई डर नहीं लहता है पहले कैसी विजली आते थी पहले बहुत धीमी मद्वी आत पड़ाई करने लगें सब बदलाओ में क्या क्या हुआ है बताएंगे अब में गड़े है ना डीपी रखने के बाद में दो एक हमारे दर्वाजी के सामदे गड़ा है और एक रोट कुस पार गड़ा है और क्या है अब लाइट अच्छी आने लगी है तो अच्छा लगने लगा है बदलाओ में उन्हें रोट से जो खंबे नहीं थे वो खंबे लगाए गये हैं और जो वहां डीपी आनी ट्रांसफार्मर की कमी थी जिससे बॉल्टेज काम आता था वहां वो भी लगाए गया है इसमें जो बदलाओ आया था वो था हमारे स्रीमान सहाय साय सर के द कि अटेल के वहाए बदलाओ में जो दो कि लगाए वो झाल झाल